सो फ्रेंड्स, आप लोग देखोगे BATA इंडिया ने अपने क्वार्टर फोर के नंबर डिस्क्लोज कर दिए। तो कैसे रहे हैं क्वार्टर फोर के नंबर और साथ में क्या कुछ अनाउंस हुआ है। अनाउंसमेंट की बात करें तो बारह रुपये, जी हाँ, दो सौ चालीस परसेंट यानी कि कंपनी ने dividend की अनाउंसमेंट की है दो सौ चालीस परसेंट। तो चलिए अब देख लेते हैं भी इसके रिजल्ट्स कैसे हैं और उसका जो इम्पैक्ट है वो स्टॉक के ऊपर कैसा रहेगा। तो यहाँ पर आप लोग देखोगे भी कंसोलिडेटेड स्टेटमेंट देखेंगे, all figure in rupees million में दे रखा है, करोड़ में कन्वर्ट करेंगे, ये क्वार्टर एंडेड है और यहाँ पर आपको ट्वेल्व मंथ एंडेड रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे। अगर बात की जाए टोटल इनकम की या टोटल रिवेन्यू, तो अब की बार आठ सौ उन्नीस करोड़ छिहत्तर लाख की इनकम रही है, जबकि प्रीवियस क्वार्टर में नौ सौ चौदह करोड़ की इनकम थी, वहीं प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में सात सौ अट्ठासी करोड़ की। ईयर ऑन ईयर बेसिस पर इसके इनकम में जंप है, क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर इनकम में गिरावट है। रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस भी आप लोग देखोगे भी क्वार्टर दर क्वार्टर तो टूटे हैं, लेकिन ईयर ऑन ईयर बेसिस पर इंक्रीज हुए हैं। उसके बाद देखोगे इसके जो एक्सपेंसेस है यानी जो कंपनी ने खर्चे किए हैं, अब के बार सात सौ छत्तीस करोड़ तिरासी लाख के, जबकि प्रीवियस में आठ सौ छत्तीस करोड़ के थे, वहीं प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में सात सौ करोड़ के। Quarter year on year basis पर एक्सपेंस बढ़े हैं, but quarter to quarter expense टूटे हैं। और अब के बार जो इसका रिवेन्यू है ना भाई, वो इसके एक्सपेंस से ज़्यादा है, मतलब कंपनी ने फिर से प्रॉफिट बनाया है, लेकिन कितना, तो यहाँ पर देखोगे प्रॉफिट फॉर द पीरियड अगर बात करें तो तिरसठ करोड़ चौंसठ लाख का प्रॉफिट है, जबकि प्रीवियस क्वार्टर में सत्तावन करोड़ था, प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में लगभग पैंसठ करोड़ का। तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पर हल्का फुल्का डिक्लाइन है, क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर आप लोग देखोगे भी छः करोड़ के आसपास इंक्रीज हुआ है प्रॉफिट। तो कुल मिलाकर देखा जाए तो रिजल्ट फ्लैट है भाई, ठीक है, ना ज़्यादा ख़राब ना ज़्यादा सही। उसके बाद देखोगे अर्निंग पर शेयर लगभग चार रुपये पचानवे पैसे, जबकि प्रीवियस में चार रुपये इक्यावन पैसे, प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में पाँच रुपये ग्यारह पैसे। तो रिजल्ट भाई मिला मिला जुले से रिजल्ट आए हैं, तो इसका कुछ ज़्यादा बड़ा नेगेटिव या पॉजिटिव इफेक्ट नहीं आने वाला है। और बाकी जो ये नोट्स है ना भाई, इन्हें आप लोग वीडियो को पॉज करके डिटेल में पढ़ लेना। dividend अनाउंस है वो मैंने आपको बता दिया। एसेट्स वगैरह यहाँ पर देखोगे प्रीवियस के मुकाबले जो इसकी एसेट्स है वो कैसी रही है अभी, वो यहाँ पर देखिए टोटल एसेट्स प्रीवियस के मुकाबले तो इंक्रीज ही हुई है, ठीक है। अगर बात करें कंपनी के ऊपर डेट की, तो कंपनी के ऊपर डेट हमें यहाँ पर देखने नहीं मिला है, बोरोइंग वगैरह। तो ये अपडेट अभी कैश फ्लो स्टेटमेंट है, यहाँ पर देख लेना। Thank you for watching the video.